अच्छा धन्यबाद परम्पुज्य जगत गुरू स्वामे श्री निश्राजन सरस्वती जी के चर्णों में प्रणाम दिवेदित करता हूं आज इस राजधर्म संगोष्ठी में प्रतिभाग कर रहे माननी ये सांसत श्री असुनी बैसनों जी जिनके सारगर्वित बैक्तिब को सुन रहा था और ऐसा अंभव कर रहा था कि राजधर्म के मात्यम से जनहित परहित किस तरह सुचिता पूंड तरीके से सक्री होकर संभाव से किया जा सकता है बस्तुता ये राजनी सास्त्र का एक गूर पक्ष है जिसे हम ब्योहारिक पक्ष करते हैं और इसी के लिए राजनीत है भी राजनीत लोग कल्यान की बिढ़ा है और उसमें वो किस तरह से प्रतिभाग करते रहे किस तरह योगदान करते रहे निश्चे ही गौरों का भिश मेरे अत्यांत आत्मी प्रिभाई और निवंतर सहयूग करने वाले महात्मा गांधी केंद्री विश्वित द्याले की यसस्वी कुलपती प्रोफेसर संजीव कुमार सर्मा जी जो इस विश्य में पारंगत है और बिलक्षण बक्तिता की धनी है संस्कृत निष्ठ बक्तब अब इन्हें महारत हासिल है तक और तक इनके पास है इसलिए संदर्व कुरसंग बिलकुल सही दिशाम है रहता है इनको सुन रहा था मैं बहुत अच्छा लगता है जब यह किसी भी तरह मेरे पास होते हैं डिश्टर प्लेट पार या यथारत के धरातल पर यह मेरे लिए बहुत सुब कारक है तो ऐसे सुब कारक को सुनना भी सुब होता है बिच बिच के पुचिवर को सुनता wasmy के लिए संदीश भी है वह संकेत भी है इस बिधराखो ब्याक्षाय करने में और संब्रित करने में अपने भूहजान थारने के संदर में जबdeterm ceram कि जब हम लोग रा कि यह है कि बस्तुत राज नहीं भ्यक्ति समाज विविस्था राश्ट उर बैश्विक्ष समधाय के संबंदों को बैख्यायद करने वाली गिधां और इसं के माध्यम से हम ब्यक्तिके ब्यक्तित्व अस्तित्व मंतव्य और गंतव्य का बूद कर पाते हैं साथे समाज की संरस्ना अवयव और अवलंब के बारे में समझते हैं कि समाज की सोच क्या diferença समझ क्या है कि और किस दिसा में इसे बढ़ना है किसे करते हैं धर्म का यथाथ क्या है गुढ़ार्ध क्या है और तकत्वार्थ क्या है यारी पुराजनित के माद्य मंसर समझते हैं और सारों पर शासक के वोड़ कर्तव्य और लक्ष lors कि विशय में हम समझते भी हैं और कहते भी हैं राजनीत कि मांद्यम से सब्सक्राइब ले करके इसे कहा जाता है कि राजनीत अधिपति सास्त क्योंकि इसेमें अन्य सभी बिढ़ाएं समाहित हैं यह समाज को ब्योस्तित करते हुए राज को नियंत्रित निर्देशित नियमित और नियूपित करने की बिधार है इसलिए बेक्ति से लेकर समाज से होते हुए राजित तक को बिवस्तित कर लेना और बैस्विक मंच पर राष्टों के बीच पारस्परिक संबंद और संबाद अस्थापित करना यह सब कुस राजनीत में ही समाहित है इतना ही नहीं यह राजनीत ही नीत, नियम, नैतिक्ता, नियत और नियमन का भी निरूपर करती है इसलिए कोई ऐसा बिसाय नहीं है जो हमारे धर्म में हो, हमारे दर्सन में हो, हमारे चिंतन में हो, हमारे ब्योहार में हो जो राजनीत के दाएरे में ना है परम्पुजिकाय खाना कि धर्मनिष्ठे सत्यनिष्ठे कर्मनिष्ठे पक्सपात रहे हैं सुरक्षि संदच्षि स्वस्थ सर्वहित प्रद बेट्टी और समाज की रजना भी स्वस्थर पर करना ही राजनीत का अधे है निश्चही सत्त प्रासंगिक है इसलिए जब भी हम लोग इसके बारे में विचार करते हैं तो अपनी परंपरा और समकाली माननेता दोनों को द्रिष्ठी में रखते हैं हमारी परंपरा में बैदिक ऑपनिस्थिक सांगिति पारानिक और सम्रय जब्रामा ह्णों से लेकर बिबिद इस उन्रतियों नीत ग्रंथों में इसका उलлек मिलता है बहुत सारे आचारी हैं जो इसमाइर विचार भी एकारते हैं प्जैस्पती हैं सुक्र हैं देश्पदी और भारत द्वाज को तो राजशास्त्र प्रणेता की कहा जाता है मनु यागिवल के बुधायन पारासर यह सभी हमारे राजनीत के आचार हैं और यह परंप्रा हमारे चानक के तकाई बाद में भी जो मनी सीवे स्वातंत रांगोलन में और आज भी सबकी अपने उदात माने पाएं हैं राजनीत को ले करके और इसलिए हमारे हां राजनीत को कई संदर्गों में देखा गया बस्तुता है यह लोक हित रास्ट हित और मानावतार के संदक्षां के लिए सत्ता धारकों सत्ता भिलासियों सत्ता सादकों और सत्ता के सुत्र को थामने वालों का खेल है और इस खेल में ही पूरी प्रक्त्रिया है निर्मान की ब्योस्था की और मनुस्य के लिए आउसर सुरत कराने वाले साधनों की इसलिए राजनीद अब एक संपूर परिवेश है आज कोई ऐसी घटना नहीं होती अस्थानी आंचलिक प्रांती राश्टिय से होते हुए अंतर राश्टिय अस्थर पर जिसमें राजनीद का अंस न माना जाए या राजनीद का कारण न माना जाए इसलिए अब जीते हैं और राजनीद की ही सांस ले इतना मधुन है राजनी हम इसे कह सकते हैं कि ब्यक्ति वर सत्ता के संबंदों का इसमें भाष होता हैक्त्वा सत्ता की नीतियां कैसे बनती हैं कैसे कृणामित होती हैं माने सांसप उन दोर समग रहे थे और साथ है राजनीत में अच्छी रोग नहीं होते हैं लेकिन हमारी माननिता यह है कि राजनीत संभावनाओं से आगे का भी खेल है और राजनीत समस्याओं के समाधान की बिधार कोई ऐसी समस्या नहीं है दुनिया में जिसका समाधान राजनीत के मात्यम से ना होता है क्यों राजनीत के आरोह औरोह में राजनीतिक संबाद में मतभेद हो सकता है मतांतर हो सकता है लेकिन इसमें मतभेद की कोई हुझाइस नहीं होती कोई संभावना नहीं होती हमारे हां भारत में राजनीत की दो मानताएं हैं एक मानता है तत्व कलानेदी में बंडित है और दूसरी माननेता हमारे हैं भर्धेरी की है तद्व कलानेदे में राजनीत को देवता की रूप में देखा गया है अर्थ सास्त्रम भवेद गवरं सारिका वदनम सुभं अक्स सुट्रम फलं विब्रत अन्ना हारं कमंडुलं की राजनेती तो सुब्र है इसमें कोई डाग नहीं है यह निर्दोस हो दिये अर्था किसी भी प्रकार की कलुस्ता राजनीत का ना तो बिसे है और नहीं पर्ष है नहीं यह इसका सुभाव है अगर कहीं है तो राजनीत नहीं है इसमें मधूर बोलने का विधान है इसका बदन मैना पक्षी की तरह से है सारीका पक्षी की तरह जिसे सुभ माना जाता है अर्थात राजनीत सुभ करने के लिए असुभ राजनीत की बित्ति नहीं है वह दूसरी विधार इसके चार हाथ हैं एक हाथ जिसमें अच्छ सुत्र होता है जब मालिका ध्यान का है वह ध्यान लोक हित का है जनहित का है दूसरे हाथ में फल फल अंब अर्थात राजनीति वह सय है जो परिश्टरम का फल देती है और यह फल सुफल होता है हमेशा सुभ सुन्दर सुभ ग्राह है अर्थात जिससे हम त्रिप्त हों और आद्म बोध हो कि हमारे कर्मों का सुफ़न मिलता है ये इसका दूसरा हाथ इस बात अप्रतीग है तीसरा हाथ जो अन्ना हार अन्न का पात्र है अर्थात किसी भी इस्तिती में एक देश मिशेश के जो निवासी है वह भूखमरी अत्वा अन्न के अभाव से ग्रस्त नहीं होंगे या देखना सासन का दाइब तो होगा और चौते हाथ में कमंडल अर्थात जल प्रवाः जल प्रवाः जो गत्य और प्रगत्य का दियो त है बिना जल जीवन नहीं इत बातों को लेकरके हमारे हं राजनीत की कलपना भी की गई है और कामना को में जम्हासी नोर्थास अ lagd classe है तो इसका और पर चारक franchiseं करते हैं जो सब तांगराज की चर्चा करते हैं स्वाम्यय अमार्ति जणपद दुर कोश्द और मित्र हमारे हां यह सब एक अलग विधाये है सासक कैसा होना चाहिए गुड़्धर्म कैसे होना चाहिए लग्स कैसे होना चाहिए उसमेंे जो मत्रिक पर्सद्ध हैं उसके कुण क्या होने चाहिए उनका लक्ष क्या होना चाहिए इसका विधान है जनपद भूभाग और जनसंख्या अर्था जो जनसंख्या हो उसमें राष्ट भक्ति हो और भूभाग इतना उल्वर हो कि कभी किसी चीज की कमी ना होने सुरक्षा विधान दूर्ग किस पर ध्यान देना चाहिए कोस बैभव होना चाहिए नयाय प्रेता होने चाहिए ड़भ होना चाहिए सुरक्षा के साथ-साथ ग्यानून की विवस्ता सैनिबल और मित्र हमारे सुर्द होने चाहिए हमारे जो तीन तत्व हैं इसे में पुरा प जनसंक्या है गुभाग है और जो चार अंगही मित्र में उनकी मानिता है इसके अत्रित जो अमान्ती मंत्री बर्गसथाई प्रस्साषन जो शुरक्ष्य का प्रवंद है दुर्ग और अर्थशास्त्र पियां उनकी बेष्टा में नहीं हम भूत आगे आधिकाल से ही राज्य की बॉस्टा ऑष्के ने धाल में रहें हमारे हां तो रेख भेद है अथार भेद में भी इसकी चर्चा मोत हुई है अधार बेनलई में तो पृत्वी के माकर कि कुट्ट्रों हम पृत्व्ः व्या हम तो शुर्थ को मा मानते हैं और अपने कुषचा पुत्र मानते हैं यह हमारे राजनीत का आसर है इसमें हम धरा को मा मानते हैं इसमें हम प्रकिर्ट का बंदन करते हैं इसमें हम लैंगिक समानता का उद्गोस करते हैं जो मनुस्मृति में है राजनीत का प्रमुक धर भी है बाद में यही गौतम बुद्ध ने भी कहा मनुस् होना चाहिए यह कहा हमारे सास्त्रों में यह हमारे राजनीत का आसर है कि हमारे भाई संजीव बहुत अच्छी बात बता जाते हैं दन्नीत के चार अधार लब अलब्ध लब्धार्थी लब्द परिक्षणी रक्षित द्वरत ने रहता सुनिष्ट प्रजबाद ने इसके आ इससे संचालीत होती है लाजनीत पिर हमारे हां घड़कोन इनेती दिया गया आसरे ने आसरे व्यूंद जबाव संस्रेश करते मंदत सिद्धान को सब्सक्राइब विचिग्र शुद श्हाथ इत्वाय है इसनधर लेकर ना कि राष्टिये राष्टिये अंतर राष्टिये राजनीत के धेर सारे आयोग और आसर हमारे हां पहले से ही बंपनित है हाल यह भी महता हैं है कि घाल यृजा का लक्ष वारा राजा-लak कैसा घुजा के को अर्था सास को करना क्या चाहिएक है अर्था सास national नाव सबसे बड़ी आस्था की पूंजी जहां हमारी आस्था होती है और राष्ट के जन हमारे भाई बंद हमारे लिए हमेसा बंद नहीं हम सब करते नहीं है सबेज्ड़ करते हैं जहां कहीं नहीं चुटा है सुचा भाई पार सिनाे कर तबैस्टा है को अभी मांत पूंद है सत्या अज़ाच पर्च्वा प्रिवादिनी चा हिंस्त्राद दयालुद चार्थ पराब दान्या नित्या व्यानित्य प्रचुर धना गमाच वारां गये वद्धि पंडिर ने करूपा कि जिसमें सत्य भी है असर्थ भी है कतलों मैं है मृत बेले का वी भाव है प्रेंग करने का वी भार मुझा परेंगी है धनागन भी है इस तरह से इसकी ब्रती बहुत चंचला होती है सब्सक्राइब तो उसी समय उन्होंने अंतर राश्टी राजनीद के जो गुण धर्म है उसका अनुभाव कर लिया था क्या होने वाली है राजनीद की विश्रा और दस्ता इसके बारे में लेकिन यह जो भात्यरी ने कहा भारत की सनात्म राजनीद से मीर नहीं कहाता है वह ऑर वियुक्ता के लिए इसका अब्रोग होता है और आज इसके राश्टी राजनीद में हरास्ट बारे में भी दिसन दिनी चाहिए इसको भी लेकर कि कई प्रकार के नियम बनाया गए क्रकार के दृष्टांत दिये गए यह माना गया कि धना धिक के खराब वोपाए कि इसलिए उसकी बहुत जड़ा अधिकता भी नहीं होनी चाहिए नियंत्रित होना चाहिए और हमारे बहस्य मेलें सबसे पहले इसके बारे मोफे ने ब्ताइब बो का महत्व क्या है कि सब कुछ बैभाव में ही समाहित है जिसके पास है वहीं बढ़ता है वहीं सारे गुणों से संबंध है दर्शनी है लेकिन है एक पक्ष्छ है यह जो बैभाव बाहर से दिखता है वह सुख का आधार नहीं हो सकता धन से सुख नहीं खरीदा जा सकता सुख सुभ्यवस्ता और संजम से आता है संके से आता है इसको अइसको निशत के दौण को कि हम त्याकून भूग करें और आने वाली पीड़ी को उतना छोड़ के जाएं जो हमें प्रकिलती ने दिया है इस पर हमारी राजनीक हमेशा बिचार भी करती है और मंधन भी करती है कि आज जो बैस्विक ब्योस्ता हो गई थी कोरोना काल में उस पर ग्रहाण लगा हुआ है उसमें भोग सीलता पर बहुत ज्यादा आते हैं सब कुछ आप कर्ज लेकर कर लिजिए कर बना लिजिए हमारे हमी इस प्रकार का दर्सन देने वाला एक आचारे का नाम लिया जाता ह सब्सक्राइब करें उसे बहुत कुछ मिलता है ते जाता है बल आता है तो यह उनका भाव था अर्थात हमें सुख पुर्वक जीना चाहिए लेकिन सुख के लिए जो आधुनिक संसाधन है वह बस्तुतर हमें हमसे कहें दूर करते चले जा रहा है इसलिए सुख के साधन जब हम भी हम ल्क घाल करें कहा जाता है कि राजबी सुख कर रोती है प्रेकर करते महाराज भितराश्त ने जगलन से कहा इतना बोड़ा साम्राज है है ours that किसी चीज़ का भाव नहीं है फिर भी सुख नहीं है सुख के उपाय रताओ बिदुर महात्मा बिदुर ने उनको सुख का उपाय रताया अर्था गमो नित्यम भरूग इताचा प्रियाच भार्या प्रियवादिनेचा वसस्च पुत्रोर्थ करीच बिद्या खट जीव लू नित्यम रोग रहना चाहिए जो हमारा सहचर या सहचरी है जिसके साथ जीवन नियापन करना है वह प्रिकर भी हो प्रिये बूलने वाला दो तक बारी अच्छी होने चाहिए जो हमने राजनित की आर्मिक परिदाशा होता है सारिका की तरह मुख अथात मधूर मारी यह हमा सब्सकार संब्सकार संब्सकार हो रहे हैं जिसकी हमें बहुत ज्यादा आखरी है कि की मायशस्टपृत्रोर्थ करीचबिध्या वह जाही है जिससे हमारी आज़ियुका चले आजीयुका मिल सके रोजगार की और उसलनमिले इस प्रकार की हमारी द्याद्धू यहास्ता स्झेक्शन सांस्थानों से जाता है पहले जैसे आस्रमों औसे जाला करते हैं हमें इसपर जादा विचार करना है और यहां विचार करेंगे तब ही जाकर हमारी जेन राजनीत की उदाक्त लक्ष हैं हम उसे पूरा कर सकेंगे पहला लक्स तो यह था कि हम पूरी सब्सक्राइब को यह परिवार मान ले मोगनिसर में लिखा आया मनेजाव परोवेती गड़मा लोग्षे साम उदार जरता नाम तू बस उधायव कुटुंबकम यह भारत उदार चरित्र के लुगों का देश है और हमारे पूरी धरा ही एक परिवार की तरह से है इसलिए होना चाहिए संदक्षित होना चाहिए और यह दोनों भाव कियो अपने देश के लिए नहीं है संपून मानोता के लिए है यह राजनित का ब्रहत स्वरूप है जिसको ले करके हम चलते हैं और मूलता है राजनी सब्ता और सासित के अंतर सांबंदों को भी रुपाइद करत दुनिया का विसालतम लोगतंत्र है और सफलतम लोगतंत्र इसमें पुए संसे राचीन भारत में घड़ तंत्र वह भी बहुत ज़्यादा सफल थे वही सुत्र आज भी मानक हैं सफलता के सब्ता के पुराने 301 अपर में कर सी उमारों सुद्र संकानी का प्रार्जुन और जैसे बहुत सारे गनवाज थे बैसाली कुषिन अगर कुषिन आरा चेतर से मैं आता भी हूं इस सारे गनवाज थे बहुत सफल थे कौतंपुद्जी से पूशा गया कि इन गरतंत्रों की सफलता के कारण किया है जो आज के बहुत ज़्यादा प्रासंकीत है तो सब्त ने जानती है मनतब जानती है और एक लगाव भाव उत्पन होता है नेमों का पालन करना कि यह सब के लिए आउस्टेक है नियम केवल पालित हो यह अधिकारियों जन प्रत्नेदियों या जो महत्कून पर बैठे होने के लिए नहीं जन सामानी के लिए भी था धर्म और रख्षत अब है चैना सक्कान आप नियम का पालता हो रख्षी तैसा जाओन नीम यह ऐसे में चाहिए जो अन्जन ही हो अध्यान रखा जाना चाहिए राख्षित जिश्वश्वा सवाजिया यह राश्ष्ट में बज़ोगों का सम्मान का संवान नहीं होता वाँजों की भाश्व लिए चलते हैं वह समाज प्रगतिकामी समाज नहीं कहा दाता है इसलिए उनका सम्मान होना चाहिए महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान का विशेष ध्यान रखा रहाँ चाहिए यही मनुल सिद्धि में भी है यही गर्दंप्रों की सफलता का सुथ बताते हुए अग्वान बुद्ध ने भी कहा यह क्या कहा अंत में अपने अपने धर्म का पालन करना चाहिए सुधर्म ने अन के भारति राजनीतं कही जाते question पवित्रता की राजनीतं है और गाती कहते थे कि सिद्धान्त विहीं। एक साथ है play इसमें है सुशित हो आत eran कि सिद्धान्त हो राश्ट मक्ति हो दायतों के निर्वां का भारो हो और यह सब रहेगा तर्या कि जीक निरंतर पर वाहित और यहां जाता है अर्थात हमारी राजनीत का भाव है कि हम जर चेतन सबसे प्रेंग करें कि सब्सक्राइब करें हम दुराओं ना रखें लगाव रखें कि हमारा सुभाव होना चाहिए हम प्रगत की दौर में आगे हैं और कोई भाई हमारा पीछे चोड़ गया तो उसे आगे तलिए चलने के लिए हम सपोर्ट प्रदान करें हम संब्ल प्रदान करें यह हमारी राजनीत का भाव है और इसी दिए कहा जाता है कि मारी राजनीत का लक्ष भाव की दावत है वह अलक्ष है सर्वे भवन्तु सुखिनहं सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पस्चन्तु मा कस्चित्थ भाव भवित हम सब के सुख की बाप करते हैं यह हमारी राजनीत का ब्यापक चरित्र है और सुभाव है अगर हम सब इसका ध्यान रखेंगे तो निश्चे ही यह हद्गुस्तान पुना दुनिया को आलूकित करने वाला है सिक्षा के चेत्र में स्वास्त के चेत्र में राजनीत ब्योहार और सिधान्त के चेत्र में दर्सन के चेत्र में कला और बिग्यान के चेत्र में हम बिग्यान की हमारी मानत्या है कि आत्मतत्वा और पर्मात्मतत् बिसिष्ट ग्यान है और आज ये कल जुग है कल पूर्जों का जुग है तकनिकी का युग है ये तकनिकी किस प्रकार की होने चाहिए इस पर भी हमारे सास्तों हो बिचार गुए और सब की दिसा निर्देशित नियंत्रित करने का अजगार राजमीत को मिला क्योंकि यही रा आश्त धर्म है मुझे पुरा विश्वास है कि इस संगोष्ठी से और परमपुज के आसिल बात से हमारी राजनित ऐसी है और ऐसी बनी रहेगी कि आने वाले विश्व को हम पुना आरूकित करेंगे अपनी आभा से अपनी प्रग्यां से अपनी मेधा से और दुनिया की व सद्भाव नहीं होगा सामत होगी सद्भाव होगा सास्तित्त होगा और सांतिकूर अस्तित्त होगा आप समय हमें अपने साथ जूड़ने का उसर दिया इसके लिए मैं आप सभी का कि तक यह हूं बहुत बहुत धन्यवाद प्रणा झाल